रचनात्मक शक्ति को विकसित करना। रचनात्मक शक्ति का जितना अधिक प्रयोग किया जाए यह उतनी ही अधिक विकसित होती है। ये व्यक्ति के अवचेतन मस्तिष्क के बाहर से आ रहे तत्वों के प्रति उतनी ही अधिक चौकस और ग्रहणशील होती है। व्यक्ति इस पर जितना विश्वास करता है और विचार संवेगों के लिए इससे जितनी अधिक मांग करता है यह उतनी ही प्रबल होती जाती है। इस शक्ति को सिर्फ उपयोग के द्वारा ही विकसित किया जा सकता है। जिसे हम अंतरात्मा कहते हैं वह भी पूरी तरह से छठी इंद्रिय की शक्ति के द्वारा काम करती है। महान कलाकार, लेखक, संगीतकार और कवि महान इसलिए बने क्योंकि उन्होंने शांत छोटी आवाज़ पर भरोसा करने की आदत डाली। यह आवाज़ रचनात्मक कल्पनाशीलता की शक्ति के द्वारा अंदर से बोलती है। जिनमें प्रखर कल्पना शक्ति है वे लोग इस तथ्य को अच्छी तरह से जानते हैं कि उनके सर्वश्रेष्ठ विचार इन तथाकथित आभासों के द्वारा आते हैं। एक महान वक्ता है जो तब तक महानता हासिल नहीं करता जब तक कि वह अपनी आंखें बंद न कर ले और रचनात्मक कल्पनाशीलता की शक्ति पर पूरी तरह निर्भर न रहे। जब ये पूछा गया कि वह अपने भाषण के क्लाइमैक्स पर पहुंचने से ठीक पहले अपनी आंखें क्यों बंद कर लेता है तो उसने जवाब दिया, मैं ऐसा इसलिए करता हूं क्योंकि तब मैं उन विचारों को व्यक्त करता हूं जो मेरे भीतर से आते हैं। अमेरिका के सबसे सफल और सबसे प्रसिद्ध फाइनेंसरों में से एक की आदत थी कि वह निर्णय लेने से पहले दो या तीन मिनट तक आंखें बंद कर लेता था। जब उससे पूछा गया कि वह ऐसा क्यों करता था तो उसने जवाब दिया, आंखें बंद होने से मैं सुपीरियर प्रज्ञा के स्रोत से विचार हासिल करने में समर्थ होता हूँ। एक आविष्कारक ने किस तरह अपने सर्वश्रेष्ठ विचार प्राप्त किए? मैरीलैंड के चेवी चेस के स्वर्गीय डॉक्टर एल्मर आर गेट्स ने 200 से अधिक उपयोगी पेटेंट कराए, जिनमें से कई मूलभूत थे, और उन्होंने ऐसा रचनात्मक शक्ति के प्रयोग और विकास की प्रक्रिया के द्वारा किया। उनका तरीका महत्वपूर्ण भी है और रोचक भी। ये हर उस व्यक्ति के काम का है जो जीनियस के स्तर तक उठने में रुचि रखता है, जिस श्रेणी में डॉक्टर गेट्स निस्संदेह आते हैं। डॉक्टर गेट्स सचमुच महान थे, हालांकि वे दुनिया के कम प्रचारित वैज्ञानिकों में से एक थे। उनकी प्रयोगशाला में एक कक्ष था जिसे वे अपना व्यक्तिगत संवाद कक्ष कहते थे। ये साउंड प्रूफ था और इस तरह से बना था कि इसमें पूरा अंधेरा किया जा सकता था। इसमें एक छोटी टेबल थी जिस पर वे अपना राइटिंग पैड रखते थे। इस टेबल के सामने दीवार पर एक बिजली का पुश बटन था जिससे बल्ब जलते और बंद होते थे। जब डॉक्टर गेट्स की इच्छा होती थी कि वे अपनी रचनात्मक शक्ति के द्वारा उपलब्ध शक्तियों से मदद लें तो वे इस कमरे में जाकर टेबल के सामने बैठ जाते थे और बत्तियां बुझाकर उस खोज के सभी ज्ञात तत्वों पर ध्यान एकाग्र करते थे जिस पर वे काम कर रहे थे। वे तब तक इसी स्थिति में बने रहते थे जब तक कि कुछ विचार उनके दिमाग में कौंध नहीं जाते थे। इस तरह से उस खोज के अनजान तत्व उनके दिमाग में आते थे।
एक अवसर पर विचार इतनी तेजी से आए कि उन्हें लगभग तीन घंटे तक लिखने के लिए विवश होना पड़ा। जब विचारों का प्रवाह समाप्त हो गया और उन्होंने अपने नोट्स देखे तो उन्होंने पाया कि उनमें उन सिद्धांतों का विस्तार से वर्णन है जिसके बारे में वैज्ञानिक जगत में ज्ञात डाटा की कोई तुलना ही नहीं थी। यही नहीं, नोट्स में उनकी समस्या का जवाब बुद्धिमत्तापूर्वक और सिलसिलेवार प्रस्तुत किया गया था। डॉक्टर गेट्स ने व्यक्तियों और कॉरपोरेशंस के लिए विचारों के लिए बैठकर अपनी आजीविका कमाई। अमेरिका के कुछ सबसे बड़े कॉरपोरेशन उन्हें प्रति घंटे के हिसाब से भारी फीस दिया करते थे ताकि वे विचारों के लिए बैठें। तार्किक शक्ति अक्सर गड़बड़ होती है क्योंकि यह काफ़ी हद तक व्यक्ति के संचित अनुभव से निर्देशित होती है। अनुभव के द्वारा ज्ञात सारा ज्ञान सही नहीं होता। रचनात्मक शक्ति के द्वारा प्राप्त विचार अधिक विश्वसनीय होते हैं क्योंकि वे ऐसे स्रोतों से आते हैं जो मस्तिष्क की तार्किक शक्ति के उपलब्ध स्रोतों से अधिक विश्वसनीय होते हैं। जीनियसों द्वारा प्रयुक्त तरीके अब आपके लिए उपलब्ध हैं। जीनियस और साधारण क्रैंक आविष्कारक में सबसे बड़ा अंतर यह है कि जीनियस अपनी रचनात्मक कल्पना शक्ति के द्वारा काम करता जबकि साधारण व्यक्ति इस शक्ति के बारे में कुछ नहीं जानता। वैज्ञानिक आविष्कारक संश्लिष्ट और रचनात्मक दोनों ही तरह की कल्पना शक्तियों का प्रयोग कर सकता है। उदाहरण के तौर पर एक वैज्ञानिक आविष्कारक कोई खोज शुरू करता है तो वह संश्लिष्ट शक्ति, तार्किक शक्ति द्वारा अनुभव के माध्यम से संचित अपने ज्ञात विचारों या सिद्धांतों को इकट्ठा और संगठित कर लेता है। अगर उसे लगता है कि यह संचित ज्ञान उसके आविष्कार के लिए पर्याप्त नहीं है तो वह ज्ञान के उन स्रोतों का सहारा लेता है जो उसकी रचनात्मक शक्ति के प्रयोग द्वारा उसके लिए उपलब्ध हैं। वह तरीका जिसके द्वारा वह ऐसा करता है हर व्यक्ति के साथ बदलता है, परंतु यह उसकी तकनीक का सार है। एक, वह अपने मस्तिष्क को प्रेरित करता है ताकि यह सामान्य से अधिक ऊंचे स्तर पर काम करे और इसके लिए वह दस मस्तिष्क आवेगों में से एक या इससे अधिक का या अपनी पसंद के किसी अन्य आवेग का प्रयोग कर सकता है। दो, वह अपने आविष्कार के सभी ज्ञात तत्वों पर ध्यान एकाग्र करता है और अपने दिमाग में आविष्कार से संबंधित सभी अज्ञात तत्वों की एक पूरी तस्वीर बना लेता है। वह इस तस्वीर को अपने मस्तिष्क में रखता है जब तक कि यह अवचेतन मस्तिष्क द्वारा पकड़ न ली जाए और फिर वह अपने दिमाग से सारे विचारों को साफ कर देता है और इंतज़ार करता है कि उत्तर उसके दिमाग में कौंध जाएंगे। कई बार परिणाम निश्चित और तत्काल होते हैं। बाकी समय परिणाम नकारात्मक होते हैं जो छठी इंद्रिय या रचनात्मक शक्ति के विकास की अवस्था पर निर्भर करते हैं। एडिसन ने बिजली के बल्ब को बनाने के लिए अपनी कल्पना की संश्लिष्ट शक्ति के द्वारा दस हजार से अधिक विचार संयोजन किए। फिर वे रचनात्मक शक्ति के द्वारा विश्वसनीय स्रोत से जुड़े और उन्हें अपनी समस्या का समाधान मिल गया जिससे वे बल्ब बना पाए।
फोनोग्राफ बनाते समय भी उनका यही अनुभव था। काफ़ी विश्वसनीय प्रमाण है कि रचनात्मक कल्पनाशीलता की शक्ति का अस्तित्व है। ये प्रमाण उन लोगों के सटीक विश्लेषण से उपलब्ध हैं जो विभिन्न क्षेत्रों में लीडर बनते हैं, हालांकि उन्हें अधिक शिक्षा का लाभ नहीं मिला। लिंकन महान लीडर के प्रसिद्ध उदाहरण हैं जिन्होंने रचनात्मक कल्पनाशीलता की शक्ति के प्रयोग द्वारा महानता हासिल की। उन्होंने इस शक्ति को प्रेम के आवेग के परिणामस्वरूप खोजा, जिसका अनुभव उन्हें एन रुटलेज से मिलने के बाद हुआ। जीनियस के स्रोत के अध्ययन के संबंध में ये सर्वाधिक महत्व का वक्तव्य है।